दोसो पिछले लेसंस के अंदर हम लोगों ने फोटोशॉप के अंदर क्लिप मास्क और लेयर मास्क जैसी जबदस टेकनीक स्टेडी की ये टेकनीक आने वाले वक्त में हमारे बहुत ज़दा काम आने वाली है अच्छा इस लेसन में मैं आप लोगों को फोटोशॉप की एक और बहुत इंटरस्टिंग फीचर स्टेडी करवाने जा रहा हूँ जिसका नाम है ग्रेडियंट्स दोसो इससे पहले कि मैं आपको फोटोशॉप में ग्रेडियंट्स यूज़ करके दिखाऊं और यह समझाऊं कि इनको हम किस तरह से इस्तेमाल करते हैं पहले मैं आपको यह समझाना चाहा रहा हूँ कि ग्रेडियंट्स एक्चुली होते क्या है दोसो अगर हम कलर को बगवर स्टेडी करें तो हमें पता चलता है कि तमाम colors की different grades होते हैं मिसाल के तोर पे अगर मैं yellow color लूँ प्योर yellow color और उसके अंदर मैं white add करना शुरू करूँ तो yellow के tense बनने शुरू हो जाएंगे इसके बिलकुल बराक्स अगर मैं इसी yellow के अंदर black add करना शुरू करूँ तो इसके shades बनने शुरू हो जाएंगे दोस्तो इस तरह से हम किसी भी color के अंदर white या black add करके उसके grades हासल कर सकते हैं यानि कि उसके different tones और shades हासल कर सकते हैं दोस्तो ये जो gradient है इस tool का मकसद और इसका काम बिलकुल इसी तरह से है जिस तरह से हमारी color की tonal gradation काम करती है तो चलें photoshop की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि gradient tool का क्या फाइदा है और इसका इस्तमाल किस तरह से किया जाता है अच्छा दोस्तो यहां पर मैंने आप लोगों के लिए एक print का जो custom मैंने लेकर रखा हुआ है setting और एक canvas मैंने लिया हुआ है blank canvas है और मैंने एक layer ली हुई है इसको मैं rename कर देता हूँ जी gradient के नाम से ये जी मैंने इसको rename कर दिया gradient के नाम से अच्छा अब जनाब यली हमारे tool bar के उपर अगर आप G प्रेस करें तो यहां पे आपके tool bar पे gradient tool अवेलिबल है दोस्तो gradient tool की short key है G जैसे ही आप alphabet G प्रेस करते हैं तो आप gradient tool पे आ जाते हैं और tool bar में आपको जो gradient tool है वो activate हो जाता है तो दोस्तो यह हमारा gradient tool है अब दोस्तो आप देखते हैं कि इसमें हमारे कुछ important options क्या क्या हैं और इसको हम किस तरह से इस्तमाल करते हैं दोस्तो आप यह देख सकते हैं कि आपको जो foreground color और background color है यह gradient के अंदर यहां पे आपको नजर आ रहा है अगर मैं यहां पे white की जगा पे blue add कर दूँ तो यह आप देख सकते हैं कि यहां पे आपके पास blue color आ गया है opacity मैं इसकी 100 रखूँगा अगर मैं यहां से इसकी opacity कम कर दूँ तो यहां पे आप देख सकते हैं कि आपके पास transparency यानिके transparent जो है वो आपका background आना शुरू हो जाता है लहादा इसकी opacity हम जो है वो 100 रखते हैं ताके हमारा gradient हमें full ट्रॉप पर नजर आए अच्छा यहां पे मैं वापस white पे लेके आता हूँ दोस्तों आपका foreground color और background color इंतहाई important है gradient के हवाले से अगर आप gradient tool के अंदर काम कर रहे हैं तो याद रखें आपने foreground color और background color जो choose किया हुआ है उसी के हवाले से आपका gradient जो है वो बनेगा अच्छा जी यहां पे मैं कुछ important options आपको बताता चलूँ यहां पे हमारे पास यह तीन चार बहुत important options है यहां पे लिखावाजी linear gradient इसके बाद radial gradient फिर angle gradient उसके बाद reflected gradient और फिर diamond gradient दोस्तों यह basically हमारे पास gradient की different types available हैं जिन को हम different तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आता हूँ यहां पे हमारे पास linear gradient पर देखते हैं कि linear gradient क्या है तो इसको gradient को apply करने का तरीका बहुत ही simple है मैंने अगर यहां पे gradient apply करना है तो मैं उपर से नीचे की तरफ या left से right की तरफ किसी भी direction में मैं अगर drag करूंगा अपने mouse को तो यह आप देख सकते हैं कि जैसे मैं mouse को drag करता हूँ तो हमारा एक gradient जो है वो हमारे इस white background के उपर जो है वो आ जाता है बलके मैं यहां से यह करता हूँ कि background को जो है वो यहां पे layer अलादा कर देता हूँ और एक अलग layer ले रेता हूँ जिसमें मैं इसको rename कर देता हूँ जी gradient चालें अच्छा अब यहां पे यह जो हमने linear gradient लिया है अगर आप गोर करें तो यह जो linear gradient है यह line के pattern के अंदर इस्तमाल हो रहा है यानि कि अगर मैं यहां से इसको drag करता हूँ तो आप देखें कि यह बिलकुल ऐसे हमारे पास आ रहा है जैसे कि एक line की सूरत में जिस direction में हम line को drag कर रहे हैं उसी direction के अंदर हमारा gradient जो है वो हमारे पास achieve हो रहा है दोस्तों यह gradient जो है यह बात याद रखें यह background बनाने के लिए बहुत ही ज्यादा useful चीज़ है अगर आप किसी भी किसम का design बना रहे है को पोस्टर है कोई magazine ad है आपने अपने client के लिए online client के लिए कोई flyer बनाना है birthday party का या किसी भी invitation card को आप design कर रहे हैं तो याद रखें background बहुत ही खुबसूरत आप create कर सकते हैं gradient tool की मदब से अच्छा जी हम gradient tool के अंदर यह देख रहे हैं linear के बाद एक option हमारे पस यहां पे available radial gradient की दूसरो radial gradient में हम जैसे ही drag करते हैं तो आप देखते हैं कि यह radial gradient जो है यह round हमें शकल एक दिखाता है roundness के अंदर radius के अंदर जिसना से circle होता है आप देख रहे हैं कि अंदर white आपको नज़र आ रहे हैं और जो side हैं उनमें आपको yellow नज़र आ रहे हैं अच्छा यहां मैं एक और बात आपको बताता चलूँ बहुत जरूरी कि अगर आप यह जो ड्रैग करते हैं माउस के साथ अगर shift hold करके करेंगे तो आपको यह जो ड्रैग यह बिलकु सीधा आएगा इसके अलावा अगर आप shift को hold कि यह बगएर यह ड्रैग करेंगे तो यह आपका जो gradient है यह खास वर पर अगर आप linear gradient में काम करें तो यह देखें यह आपका gradient जो है वो एक खास उसी direction के अंदर move करेगा लहाज़ अगर आप इसको straight और uniform रखना चाहते हैं एक बड़ा standardized रखना चाहते हैं तो आप क्या करें कि आप drag करते हुए gradient tool को shift की की जो है उसको hold कर लें जिस बहुत खुबसूरत चकल होती है gradient की इसी तरह से यहां पर हमारे पास available है जी उसके बाद angle gradient यह आप देख सकते हैं जैसे मैंने यह लगाया तो यहां पर आपको एक angle बनावा नजर आ गया और उसके साथ साथ कुछ आपको ग्रेडियंट वाली फील भी नजर आ रही है इसक यहां पर हमें नजर आ रहा है रिफलेक्टिड ग्रेडियंट का मतलब है कि यह हमें बिलकुल एक reflection की सूरत में gradient देगा यानि कि यह आप देख सकते हैं यह reflected form के अंदर हमें नजर आ रहा है अच्छा इसके लावा जनाब यहां पर हमारे पास एक आखरी option है जी diamond gradient की यह gradient व यहां पर मैं white colors को अगर change करूँ यहां पर मैं blue कर दूँ और यहां पर मैं जनाबी अली green color जो है वो choose कर लूँ तो यह आप देख सकते हैं कि हमारा gradient है वो altogether change होके रह गया है अब अगर मैं radial apply करता हूँ तो यह देखें center में हमारा foreground color यानिके blue आ रहा है और corners के उपर radial gradient में ह green color आ रहा है अगर मैं इसको undo करके इसको उल्टा दूँ यानिके reverse कर दूँ colors को तो यह अब देखें अब center में हमारा foreground color यानिके green आ रहा है और sides में हमारा background color यानिके blue आ रहा है अच्छे मैं radial के अंदर भी आपको थोड़ा से यह करके दिखाता हूँ यह देखें आप radial gradient के अंदर भी जब जाते हैं तो आपको green और blue जह हैं उनका एक mix नजर आ रहा है एक blend नजर आ रहा है एक grading नजर आ रही हैं दोनों की दोसो यहाँ पर एक बात याद रखें tonal gradation हमेशा सिर्फ एक color की होना लाजमी नहीं है यह भी हो सकता है कि tonal gradation जो है वो दो या दो से ज़ादा colors के आपस में mix होने से बनें जैसे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं अगर यहाँ पर मैं gradient editor पे click करूँ तो different gradients हमारे पास पहले से कुछ preset में हमारे पास बने वे पड़े में जैसे कि यह black and white का gradient हमारे पास यहाँ पर बना हुआ है इसके इलावा यहाँ पर हमारे पास यह देखें रेड और green का gradient बना हुआ है इसको अगर मैं radial में apply करूं तो यह कुछ इस किसम की हमें शकल दिखा रहा है अच्छा यहाँ पर एक और tip भी सुनते जाएं क हमारा जो एक color है वो बिलकुल सुकड जाएगा, contract हो जाएगा और दूसरे color के अंदर mix होता हुआ, blend होता हुआ हमें नजर नहीं आएगा लहाँ इसके लिए जरूरी है कि यह जो आप line drag करें यह ज़रा लंबे रुख के अंदर ज़दा length के अंदर आप ड्राग करें different color के gradients जो हैं वो आपको यहां पर मिल सकते हैं, यह देखें यह काफी different colors के blue and golden है, बहुत सारे यहां पर आपको interesting जो है, वो gradients आपको देखने को मिलेंगे, अच्छा एक आखरी important बात मैं आपको यहां पर gradients के हवाला से बताता चलूँ, दोस्तों आप अगर चाहें तो य यानि के मिसाल के तोर पे यह मैंने green और blue यह foreground और background color की मदद से gradient अगर लिया है, चले मैं यह करता हूँ कि मैं यहां पर आपके पोटो एडिटर में आपके इसको मैं choose करता हूँ, और अब मैं क्या करता हूँ कि यहां पे alt के साथ क्लिक करता हूँ, जैसे ही मैं alt प्रेस करक आइकन ने यह basically हमारे color को define कर रहे हमारे gradient के अंदर, यानि यह blue है, अगर मैं इसको left side पर drag करूँ तो यह देखे है, हमारे gradient में blue बढ़ जाएगा, green कम हो जाएगा, इसी तरह से अगर मैं green को right side पर drag करूँ तो green बढ़ जाएगा, blue कम हो जाएगा, तो यह दोस्तों हमारे basically color color की width है या उसकी जो एक value है उसको define करता है, अच्छा अगर मैं alt के साथ यहां पर click करूँ तो यहां पर मेरे पास यह एक option आ गई है, इस पर double click करके यहां पर मैं कोई और color भी इस gradient के अंदर add कर सकता हूँ, इसी तरह से मैं जितनी मर्जी बार alt पर click करता जाँ, और यहां स इसके बाद मैं अगर new पर click करता हूँ तो यह देखें, यहां पर यह मेरा एक new custom gradient जो के मैंने भी खुझ से create किया है, यह यहां पर आगया है, अगर इसको मैं यहां पर apply करके आपको दुखा हूँ तो यह देखें, यह multi-colored एक gradient जो है, यहां पर आप देख सकते हैं, तो दो मैंने आप लोगों को यह भी बताया के gradient होते क्या हैं, और इनको हम किस तरह से बहुत ही खुबसूरत color mix करने के लिए, और colors के combinations बनाने के लिए इस्तमाल कर सकते हैं, gradient का सबसे ज़्यादा इस्तमाल background करने के लिए होता है, जैसे कि मैं आपको पहले यह बता चुका हूँ, आप लोगों ने gradient को ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लोर करना है, और आप लोगों ने कोशिश करनी है कि different color combinations के तुरू different gradients कुछ से create करें, जैसे कि मैंने आप वो create करना सिखाया, और उनको अपने पास Photoshop में save रखें, ताके आने वाले वक्त में designs बनाते हुए, यह gradient आसकें, तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को gradient के lesson का मज़ा आया होगा और आप इसको मजीद explore भी करेंगे, आने वाले lesson में इन्शाला ताला Photoshop की किसी नई टेक्नीक या किसी नए feature के साथ आप लोगों से मुलाकात होगी.